हाई दोस्तों विल्कम बैक टू दे चटपट टोई टीवी मैं आज आपके लिए लाया हूँ एक कमाल धमाल प्रोडेक्ट इसका नाम है फुल्ड स्कोप यानी गाईस ये एक माईक्रो स्कोप है देख सकते हो गाईस ये पूरी तरीके से हैंड मेड माईक्रो स्कोप है मनु प्रकाश गाईस इसे मैंने बाई किया था अमेजोन से मात्र 300 रूपीस में तो गाईस आप देख सकते हो इस तरह के पाउच में आ जाता है ये माईक्रो स्कोप मैं आपको ओपन करके बताता हूँ देख सकते हो दोस्तों इस तरह की DIY पुरा पेपर कट में मिल जाता है हमें तो इसके साथ देख सकते हो ये चीज़े मिलती है हमें फोल्ड स्कोप फील्ड गाईड मिल जाती है तो यहाँ पे सारी चीज़ें लिखी हुई है गाईस और इस माइक्रोस्कोप को किस तरह से असेंबल करना है और इसे किस तरह से हमें बनाना है यहाँ पे सारी चीज़ें मिल जाती है यह देख सकते हो यह है इसकी यूजर गाईड और इसके साथ हमें मिल जाती है यह भी यूजर गाईड ही लग रही है गाईस देख सकते हो यहाँ पर इसे scan करने के लिए barcode भी दिया हुआ है इस microscope को किस तरह से बनाना है और इसके साथ हमें क्या क्या चीज़ें मिलती हैं यहाँ पर भी दिया हुआ है देख सकते हो guys तीन couplers मिलते हैं एक lens मिल जाता है और देख सकते हो मैंने सारी चीज़ें कटकर कर निकाल ली है इसके अंदर से और उन सारी चीज़ों को जोड़कर इस तरह का microscope बनाया guys देख सकते हो यार क्या कमाल का microscope है यह यार इसे बनाने में मुझे तकरीबन half an hour लगा था पर guys पूरी तरीके से बन कर देख सकते हो ready हो चुका है हमारा microscope तो आप यहाँ पर देख सकते हो यह रहा इसका lens तो दोस्तों इस microscope को किस तरह से use करना है मैं आज आपको बताने वाला हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो guys एक magnet लगा हुआ है और इसके पीछे है lens तो इसके साथ हमें एक और coupler मिल जाता है देख सकते हो इस coupler को मैंने मेरे mobile के camera से attach किया हुआ है यहाँ पर इस पर tape भी लगा दिया है तो guys आप चाहे तो इसे direct यहाँ से देख सकते हो इसके अंदर क्या चल रहा है आप चाहे तो अपने mobile को भी इस तरह से attach कर देख सकते हो guys तो यहाँ पर यह इस तरह से fix हो जाता है आपके mobile के साथ तो अभी आपको यहाँ पर आपके mobile में camera on करना होगा और इसके अंदर जो चीजे हैं आपके कैमरे में नजर आ जाएंगी है ना गाइस बहुत ही कमाल की चीज तो चलिए गाइस अभी थोड़े से slides प्रिपेर कर लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस इसके साथ हमें slides प्रिपेर करने के लिए भी मिल जाते हैं इस तरह के तो यह slides मैंने ही prepare की है यह देख सकते हो यह एक नीम का पत्ता और यहाँ पर एक छोटा सा चीटी भी डाल के रखा हुआ है गाइस मैंने यह देख सकते हो और यहाँ पर यह दूसरा वाला slide यह एक yellow color वाला flower और यह है मेरा hair तो यहाँ पर मैंने hair की भी slide बनाई है आप लोगों को दिखाने के लिए और यह देख सकते हो यह unprepared slide है तो इसे बनाते हैं गाइस तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक slide आपको बना के बताने वाला हूँ यहाँ से देख सकते हो एक छोटा सा blood का sample कलिक करने वाला हूँ तो हम पहले देखेंगे blood किस तरह से दिखता है microscope के अंदर गाइस देख सकते हो यहाँ पर मेरा blood आ चुका है बाहर तो इस blood को हम कलिक करेंगे इस वाली slide पर यहाँ पर इस तरह से कलिक करूँगा मैं देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर मैंने मेरा blood लगा दिया है तो अभी slide को रखेंगे इस तरह से तो अभी slide को इस microscope के अंदर डाल लेते हैं देख सकते हो गाइस इस तरह से हमें हटाना होगा इस lens को और यह लेली मैंने slide और slide को यहाँ उपर से इस lens के सामें इस तरह से लगाना होगा तो चलिए अभी मैंने यहाँ पर कर लिया है मेरे mobile का camera on और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो यार यह है मेरा blood का sample ओ दोस्तों है न कमाल की चीज आप चाहे तो गाइस इसके उपर zoom भी कर सकते हो इस तरह से तो गाइस आप चाहे तो इसके उपर focus भी कर सकते हो इस तरह से आप देख सकते हो मैं यहाँ पर कर रहा हूँ फोकस इसे एना गाइस एकदम कमाल की चीज वा यार तो मज़ा आगया यार देख सकते हो गाइस मैं इस तरह से move कर रहा हूँ इससे तो चलिए slide चेंज करके देखते हैं दूसरा slide डालते हैं अभी इसके अंदर अभी मैं इसके अंदर यह दोनों slides चेक करने वाला हूँ गाइस यहाँ पर देख सकते हो एक चीटी है और एक green color वाला leaf है तो दोस्तों आप यह देख सकते हो यार यह है green color वाली leaf ओ दोस्तों देख सकते हो कैसा दिख रहा है इसे मैं मूब करके भी आपको दिखाता हूँ ओ भाई साब कितना जादा focus किया है इसने देख सकते हो बहुत ही जबर्दस लगा यार मुझे यह microscope वाव वाव दोस्तों मज़ा आ गया यार तो चलिए और कुछ देखते हैं इसके अंदर तो यह देख सकते हो दोस्तों यह है मेरा हेर कितना बड़ा दिखाई दे रहा है यार हेर देख सकते हो यहां पर पुरा ब्लाक एंड वाइट तुसे मूव करके भी देखते हैं ओ यहां पर देख सकते हो गाईस ओ भाई साब क्या जबर्दस्त है तो यह है रेन वाटर की ड्रॉप आप यहां पर देख सकते हो तो गाईस इसमें आपको छोटे-चोटे माइक्रो ओर्गोनिजम्स भी दिखाई दे रहा होंगे ओ हो जूम करके देखते हैं वा यार एक वाटर की ड्रॉप है गाईस सिर्फ यह देख सकते हो कितनी बड़ी ड्रॉप दिखाई दे रही है तो इसके अंदर कितने धेर सारे माइक्रो ओर्गोनिजम्स होंगे आप देख सकते हो यहां पर तो दोस्तों अभी यहां पर जो चीज आपको दिखाई दे रही है यार यह है कर्ड यानि दही दही के अंदर भी लाखो करोडो माइक्रो ओर्गोनिजम्स होते है यार देख सकते हो वाओ क्या कमाल का दिख रहा है यार मज़ा आ गया तो गाइस क्यूं है ना एक कमाल धमाल वाली चीज गाइस आप अगर इसे बाई करते हो तो यार मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ जब आप इसके अंदर स्लाइड रखते हो तो उसके बाद गाइस आपको पीछे यहां पर कुछ लाइट लगाना होगा या फिर पीछे कोई टॉच लाइट लगाना होगा ताकि यह प्रॉपर तरीके से दिख सके इसके पीछे अगर अधेरा रह जाएगा तो गाइस आपको सैंपल के अंदर कुछ भी नहीं दिखाई देगा सिर्फ ब्लाक ब्लाक ही दिखाई देने लगेगा तो गाइस चलिए अभी दे देंगे शाउट आउट तो यह थी दोस्तो हमारी लास्ट वाली वीडियो अल्टिमेट स्लाइम लाब अन्बॉक्सिंग अगर आपने अभी तक यह वीडियो नहीं देगे तो यार जाकर जरू आप चाहता हूँ आप इस वाली वीडियो पर ज़रूर से 5000 लाइक्स कीजिए और अपना सपोर्ट दिखाई है चटपर टॉइट टीवी को चलिए आपके कमेंट्स भी देख लेते हैं यहां पर मिले हमें 653 कमेंट्स वाव अमेजिंग तो देख सकते हो दोस्तों सारे ही कमेंट्स पर मैंने हाड भी दिया हुआ है और सारे ही कमेंट्स पर लाइक भी किया है गैस मैं चाहता हूँ आप इसी तरह से रोजाना लाइक्स कीजिए और कमेंट्स कीजिए और अपना सपोर्ट दिखाई है चटपर टॉइ टीवी को तो इन सारे कमेंट्स में से मैंने पिक किया है 30 लोगों के नाम तो चलिए उनके नाम अभी हम ले लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पे पहला नाम आजाता हैं आतिक क्रिष्णा अश्वानी शर्मा नामदेव चावान मुष्टाक शेक भाविक गांधी रुची गार्ग मिथुन दत्ता जसनूर राजवीर हतरु शेल्वाले मौमद मोहीन तैंक्यू दोस्तों इतने जबर्दस कमेंट करने के लिए आप तो अगर दोस्तों आप भी चात पर 10 माइक्रोसकोब को बाई करना चाहते हो तो बाईลink आपको नीचे डिस्क्रिप्षेमे में मिल जाएगा हुआसे जाकर आप इसे बाई भी कर सकते हो गाइस इस माइक्रोसकोब की मैं आप आपको और एक खास बात बता देता हूँ आप देख सकते हो इसके साथ एक हमें चीज इस तरह का माइक्रोस्कोप तो guys मैंने आज तक नहीं देखा था बहुत ही कमाल का लगा ये वाला माइक्रोस्कोप मुझे तो चलिए guys आज की वीडियो यहीं पर होती है गता मिलता हूं आप से में नेक्स्ट वाली वीडियो में और कोई धमाकेदार toys के साथ तब तक के लिए बाई दोस्तो